सो दिस इस दे लेडी डियारल अफ दे मोटरसाइकल ब्लुटूथ पेरिंग का आप से कोड मांगा जाएगा तो एपका अपडेट आया है और यहां पर आप स्प्लेंडर प्लस एक्स टेक भी आ गया है सो नाव यहां आप देख सकते हो कॉलर का नाम आ रहा है और कॉल नोडिफिकेशन आपको यहां नजर आ रहे हैं सो यह है नई हीरो स्प्लेंडर एक्स्टेक का मीटर और मीटर जैसे कि आप जानते हैं कि डिजितल अब आने लगा है तो एक्सटेक टेक्नलोजी के साथ आपको इसमें Bluetooth connectivity मिल जाती है so bluetooth connection इसमें कैसे होता है splendor में वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ पहले meter की बात कर लेते हैं meter में आपको यहाँ पर trip A, trip B देखने को मिल जाएगा यहाँ odometer है speedometer काफी बड़े digits में यहाँ पर दिया हुआ है यह पूरा slot bluetooth connectivity के लिए दिया हुआ है यहाँ पर आपको fuel gauge देखने को मिल जाता है and average fuel consumption आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा बाकी telltale lamps आपको यहाँ मिल जाएगे so bluetooth connection इसमें कैसा करना है मेरे पास यहाँ पर phone है तो screen में आपको दिखाता हूँ so phone में आपको पहले play store में जाना है and ride guide search करना ride guide search करते ही आपको hero ride guide का app मिलेगा उसको install कर लेना so इसको install होने देते है and उसके बाद मैं आपको बताता हूँ क्या करना है कैसे करना app हमारा install हो चुका है इसको open करते है open करते ही आपसे permissions मांगेगा वो आपको permissions दे देना है and allow कर दते हैं ताकि यह app अच्छे से चल पाए तो यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है कि इस app को background location का भी permission चाहिए so इसको भी हम लोग activate कर लेते हैं all the time करना पड़ेगा वरना यह चलेगा नहीं back कर लेते हैं and now get started पर touch करते हैं तो पहले यहाँ पर सारी bikes आ रही थी hero की splendor नहीं आ रहा था तो app का update आया है and यहाँ पर splendor plus xtech भी आ गया है splendor plus xtech को हम लोग touch करेंगे and then allow करेंगे app setting आपको देखना है तो देख सकते हैं वरना ignore कर सकते हैं इसके बाद open location कर देना location हमने on कर दिया and यहाँ पर सामने device दिखा रहा है hero splendor xtech so इसको हमें touch करना and bike name हम देदेते हैं यहाँ पर spl connect तो यहाँ पर bluetooth pairing का आप से code मांगा जाएगा यह code आपको meter पर देखने को मिलेगा so meter में code है यहाँ पर 07 86 88 तो इसको हम लोग app में enter कर लेंगे and then pair कर लेंगे इस bluetooth device को do not disturb का यहाँ पर आपको permission देना पड़ेगा do not disturb access आपको इस app को देना पड़ेगा so hero ride guide में हम लोग जाएंगे and इसको allow कर देंगे allow do not disturb so now we are good to go and आपका meter हो चुका है इस phone से connect so यहाँ पर आप देख सकते है bluetooth connection हो चुका है तो यहाँ bluetooth का sign आ गया है battery कितनी है वो भी आपको यहाँ देखने को मिल जाता है बागी call notification, message notification, missed call and notification यहाँ पर आ जाएगा by call करतना so call जैसे ही कटा है यहाँ पर notification आ गया है missed call का तो आप meter से पता कर सकते हो कि आपके calls आये हुए हैं, आपके कितने notifications आये हुए हैं भाई एक message करना इसके mobile पर तो आप phone पर जैसे ही message आएगा आपको message का भी notification यही पर देखने को मिल जाएगा तो this is a very good feature अगर आप traffic में इसको use कर रहे हो so आपको रुकना है या नहीं रुकना आप decide कर सकते हो यहाँ से जब आपको caller का नाम दिख जाएगा तो यहाँ आप देख सकते हो message का भी notification आप आ गया है तो calls, messages, सबके notification आपको आ जाते हैं बहुत अच्छा feature है hero की तरफ से क्योंकि caller का नाम भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जा रहा है so आप decide कर सकते हो जब आप traffic में चल रहे हो तो आप decide कर सकते हो कि call important है या नहीं है आप रुख करके उसको receive करना चाहते हो या नहीं so call कटते ही जो caller है उसके पास एक message आता है that I am riding a bike so वो भी मैं message आपको एक बाद दिखा देता हूँ so यह message आया है I am riding a bike, I'll call you later तो यह feature बहुत जादा अच्छा है इस meter से जब आपका phone connected रहता है तो यह meter आपके caller को बता देता है कि आप bike ride कर रहे हो आप busy हो जो भी so यह बहुत अच्छा feature है hero motocop ने यह बहुत अच्छा feature include किया है बाकी इस meter को अगर आप on off करते हो तो यह खुद से disconnect और connect हो जाता है एक बार मैं आपको दिखा जता हूँ meter जैसे मैं off करूँगा यहाँ पर disconnected का notification आजाएगा disconnected and जैसे ही मैं on करता हूँ वापस on कर दिया मैंने and यह connect हो चुका है जैसे ही हम bluetooth on करते है and smart mode यहाँ पर on है सब कुछ on है यह खुद से connect हो जाएगा connect हो गया so यह बहुत अच्छा feature लगा मुझे यह बहुत hazel free connect हो रहा जब यह connect हो रहा तो hero motocop यहाँ पर लिखा हुआ रहा and इसको on off करने पर भी यह खुद से connect हो जा रहा so that is a very good feature बाकी इस motorcycle में आपको DRL भी मिल जाता है but वो on तब ही होता है जब आपका engine on होता है तो एक बार में वो भी आपको दिखा जेता हूँ so this is the LED DRL of the motorcycle and काफी खूबचुरत लगती है definitely but उतना काम का नहीं है यह because ignition on होने से ही इसका DRL on होना चाहिए था but ऐसा नहीं किया है hero ने पता नहीं क्यूं बाकी सब ठीक है इस motorcycle में बाकी vibrations भी उतने नहीं है वरना फोन अभी तक गिर गया होता है इस motorcycle का detailed review आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा and अधेरे में मैं अभी इसलिए शूट कर रहा हूँ because मैं इसका headlight का throw आप लोगो को दिखाना चाहता था तो एक बार headlight का throw देखते है इसका तो सामने बिलकुल ही dark है and बाइक ने अच्छे से उसको light up कर दिया है अभी motorcycle high beam पे है जैसे कि आप meter में देख सकते हो इसको low beam पे करता है low beam पे भी throw अच्छा है and पूरे road को light up कर देगा यह एक बार मैं off करके दिखा देता हूँ बिलकुल ही अंदेरा है यहाँ पे तो यहाँ पूरा ही अंदेरा है बस मेरे flashlight का light आ रहा है जो भी है इसको दोबारा से on करते है तो meter कुछ ऐसे swipe up मारती है बहुत खूबसूरत सा meter है यार इसका फिर से on करते है तो आप देख सकते हो कैसे यह रोड को light आप कर सकती है मैं तो अभी एक ground में खड़ा हूँ या अच्छा खासा light का throw है तो आज के वीडियो में इतना ही है आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना मिलते हैं एकले vlog में तिल दन राइड सेफ राइड हाड और बबाई